नमस्कार दोस्तों, आपका SMART ALUMINIUM channel में एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज मैं बात करने वाला हूं एल्युमिनियम और स्टील। जब भी स्लाइडिंग विंडो में आप जाली लगवाते हैं या लगाते हैं तो आपको किस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए। सबसे पहला पॉइंट जो है दोस्तों, आप कभी भी जाली एल्युमिनियम का अपने स्लाइडिंग विंडो में लगवा रहे हैं तो आप ब्रांडेड कंपनी का जाली लगवाइए या लगाइए। दोनों के लिए मैं बता रहा हूं दोस्तों, ये कारीगर भाई वीडियो देख रहे हैं, मुझे मालूम है सबसे ज्यादा हमारा वीडियो जो है कारीगर भाई देखते हैं, ठीक है। अगर क्लाइंट भी देख रहे हैं तो भी ये वीडियो देख सकते हैं। दोस्तों देखिए, आप जब भी स्लाइडिंग विंडो में जाली लगा रहे हैं तो आपको क्या चीज का ध्यान देना चाहिए। पहला बात, आप ब्रांडेड कंपनी का जाली लगाइए। अब ब्रांडेड कंपनी जाली कौन सी होती है? एल्युमिनियम का जाली जो होता है, सबसे ज्यादा ब्रांडेड कंपनी कौन सा है, सबसे अच्छा कौन सा है, इस टॉपिक पे ही दोस्तों मैं बताने जा रहा हूं आपको। फ्लाई गार्ड कंपनी सबसे अच्छी जाली होती है, एल्यूमिनियम का जाली ये आता है। दोस्तों आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, ये जाली है फ्लाई गार्ड कंपनी का, aluminium mosquito net इसी को बोला जाता है। दोस्तों इसमें भी आपको कई प्रकार के जाली मिलते हैं, जैसे इसमें आप देख रहे हैं ज्यादा स्पेस है, इसमें मच्छर आने जाने का पूरा चांसेज रहता है। और दूसरा मैं दोस्तों आपको दिखा रहा हूँ, ये देखिए, ये है फ्लाई गार्ड कंपनी का जाली, इसमें बहुत कम जगह है, इसमें मच्छर आर पार नहीं हो पाता है। तो आप जब भी स्लाइडिंग विंडो में जाली लगवाइए एल्युमिनियम का, तो वहाँ पे आपको केवल एक चीज़ का ही ध्यान देना चाहिए, वहाँ पे फ्लाई गार्ड कंपनी का जाली आप लगवाइए। दोस्तों ये ब्रांड प्रमोशन नहीं कर रहा हूँ मैं, बस आप लोगों को गाइड कर रहा हूँ। आप लोग जब भी किसी पार्टी के घर में आप मच्छर जाली लगा रहे हैं स्लाइडिंग विंडो में, तो आप फ्लाई गार्ड कंपनी का जाली ही लगाइए। अब स्टील की बात कर लेते हैं दोस्तों। स्टील में आपको क्या करना है, जब भी आप स्टील का जाली लगा रहे हैं तो आप वहां पे जाके बोलिए मुझे 304 का जाली दे दीजिए स्टील का। जब आप बोलेंगे मुझे स्टील का जाली चाहिए 304 का, दोस्तों ये है ब्रांड, ठीक है, 304। देखिए दोस्तों, मैं कंपनी का नाम स्टील का नहीं लूँ तो मैं ब्रांड प्रमोशन तो नहीं कर रहा हूँ। फिलहाल दोस्तों मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ, दोनों में बहुत ज़्यादा डिफरेंट है। एल्युमिनियम और स्टील में दोनों का रेट देखा जाए तो बहुत ज़्यादा डिफरेंट है। फ्लाई गार्ड कंपनी का जो जाली होता है एल्युमिनियम का, ये आपको चौबीस रुपये स्क्वायर फीट किसी दुकान पे जाएंगे तो मिल जाएगा। और स्टील का जाली जो होता है ये आपको चालीस रुपये स्क्वायर फीट मिल जाएगा 304 का, ठीक है। अब दोस्तों इसमें भी डुप्लीकेट कंपनी का जाली आते हैं, उसमें कितना अंतर होता है। अब देखिए चौबीस रुपये स्क्वायर फीट मैंने आपको बताया फ्लाई गार्ड कंपनी का मिल जाएगा, बट दो रुपये सिर्फ स्क्वायर फीट आपको कम मिलेगा। बाईस रुपये स्क्वायर फीट आप लेंगे तो आपको एकदम थर्ड क्वालिटी का जाली एल्युमिनियम का मिल जाएगा। तो दोस्तों दो रुपए के लिए किसी का स्लाइडिंग खराब बिल्कुल नहीं करना चाहिए, क्योंकि आप जब भी किसी के घर में स्लाइडिंग लगवाते हैं तो आपको ऊपर वो विश्वास करता है, आगे बाद में कभी भी काम आपको ही वो सामने वाला देगा। इसीलिए दोस्तों आपको मैं हमेशा ये बोलता हूँ, आप लोग अच्छा सामान यूज करिए, ज़्यादा रेट नहीं होता है सामान अच्छा यूज करने का। आप स्वयं सारा प्रोसीजर आप कर ही रहे हैं, बस उसमें ब्रांडेड सामान डालेंगे तो आपका वो स्लाइडिंग जिस जहाँ भी लगाएंगे ज़्यादा दिन तक चलेगा।
और आप पार्टी के सामने बोल सकते हैं, सर मैं इसका गारंटी लेता हूँ, चार साल दो साल का आपका बेयरिंग नहीं खराब होगा, ये जाली बहुत अच्छा है, ठीक है। ये आप एकदम बिंदास ले सकते हैं दोस्तों। मैं आपको बताना चाह रहा था, जाली आप जब भी यूज करें स्लाइडिंग विंडो में तो आपको ब्रांडेड यूज करना चाहिए। दोस्तों अगर आप लोग वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर सब्सक्राइब करिए, अपने दोस्तों के पास भी शेयर करिए, जिससे कि उनको भी ये वीडियो मिले और उनको भी कुछ सीख मिले। और दोस्तों आपको मैं बता रहा था, एक मैंने पोल डाला था, आप लोग से पूछा था कि आप लोग क्या बताइए, छोटी से छोटी जानकारी आप लोग को दूं तो आप लोग दोस्तों वहाँ पे सबसे ज़्यादा वोट 94% वहाँ पे वोट मुझे पड़ा है, यस यस। तो दोस्तों नेक्स्ट वीडियो हमारा जो रहेगा वो बेयरिंग के ऊपर रहेगा, कौन सी बेयरिंग हमें कौन से सेक्शन में लगाना चाहिए, कौन सी अच्छा होता है, उसके रेट के बारे में भी बात करेंगे। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता हो प्लीज़ like share subscribe करिए। मैं इसलिए ये बात बोल रहा हूँ क्योंकि मैंने सोचता हूँ क्या सबके पास हमारा वीडियो जाए और सब लोग सीखें और सब लोग को मैं बताना चाहता हूँ कौन सी कंपनी का सबसे अच्छी जाली होती है, कौन सी कंपनी का सबसे अच्छा बेयरिंग होता है, कौन सी कंपनी का सबसे ज़्यादा एल्युमिनियम अच्छा होता है, मतलब कौन सा कंपनी का रबड़ अच्छा होता है, कौन सा कंपनी का लॉक अच्छा होता है, सबके ऊपर मैं वीडियो बनाऊंगा दोस्तों। बट आप लोग कमेंट करेंगे तो, और अपने दोस्तों के पास शेयर हमेशा कर दिया करो। तो दोस्तों आप लोग लाइक करते हैं, मुझे कितना लाइक पड़ता है ये मुझे मालूम चलता है, उसी से मैं दोस्तों मोटिवेट होता हूँ और वीडियो बनाता हूँ। आप लोग को अच्छी से अच्छी वीडियो मैं लेके आता रहूँगा। आप लोग को टोटल जानकारी हमारे SMART ALUMINIUM चैनल पर मिलता रहेगा। दोस्तों अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करे हैं तो प्लीज़ यार सब्सक्राइब करो। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।